हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? Welcome back to my channel. तो मैं शारिका और अपने ब्लॉग में आप सबका स्वागत करती हूं। अगर आप लोग पहली बार चैनल पे आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और मैं आज की रूटीन अपनी शुरू करती हूँ, आज का ब्लॉग शुरू करती हूँ। मेरा हैंडबैग यहीं पे पड़ा हुआ था, तो सबसे पहले तो मैं अपना हैंडबैग ले जाके कबर्ड में रखी हूँ। एंड उसके बाद ना ये वाला मैं सोच रही हूँ कि ये बेडशीट मैं हटा देती हूँ एंड यहाँ पे मैं दूसरा बेडशीट डालूँ, तो वो सब कर ली थी। एंड उसके बाद मैं अभी आ चुकी हूँ किचन में, और किचन में आने के बाद मैं यहाँ पे कुछ बना रही थी। और क्या ना, जब भूख लगती है तो ऐसा लगता है कुछ भी बनाओ, अच्छा बुरा ये सब चीज़ें नहीं सोचते हैं। तो बस मैं यहाँ पे बना रही थी, तो इसका मैंने थोड़ा सा रिकॉर्ड किया था अभी। और मैं बना रही हूँ अभी चीला। तो तो उसी बीच में फिर से मैं अभी ना रूम में आ गई और बेडशीट तो अभी मैंने चेंज किया नहीं था क्योंकि किचन में काम था और ऐसे भागते दौड़ते करना ही पड़ता है। और बहुत सारे लोग ऐसे कमेंट करते हैं ना कि आप ये क्या दिखाते हो, ये मतलब हम तो रोज़ घर में अपने करते हैं, तो इसको दिखाने की क्या ज़रूरत है, झाड़ू पोछा ये सब करते रहते हो। तो देखो, मैं यही बोलना चाहूँगी ना कि हम लेडीज़ों का ये काम है और ऐसा नहीं है कि मैं नया काम कर रही हूँ। हमारे घर में पहले से ये सब लोग करते हैं और मेरे घर में नहीं, हर एक घर में सारी लेडीज़ें ये काम करती हैं। झाड़ू पोछा, बर्तन, बेड की क्लीनिंग, घर की क्लीनिंग, ये हमारा तो काम है ही। साथ में हम कितना भी जॉब कर लें, पैसे कमा लें, बट ये काम तो हमें करना ही है। उसके बाद मैं यहाँ पे अभी करने, कपड़े फोल्ड करने लगी हूँ। बेडशीट मैंने चेंज कर दिया है अभी। और यहाँ पे स्पर्श के ही सारे कपड़े थे, तो फोल्ड करने के बाद मैं उसको कबर्ड में अभी डाल दे रही हूँ। एंड स्पर्श का यहाँ बैग पड़ा हुआ है, साथ में वाटर बोतल पड़ा हुआ है। और बस ये सब चीज़ें मैं शुरू कर दी थी अपना काम इस टाइम पे। और उसके बाद फिर मैं किचन में बीच-बीच में जा रही थी चेक करने के लिए कि पक रहा है कि नहीं पक रहा है। एंड गाइज़ यहाँ पे स्पर्श के ही बहुत सारे कपड़े थे, तो बीच-बीच में मैं किचन में गई, फिर इसी रूम में हूँ और यहाँ पे मुझे कपड़े भी करने हैं अभी फोल्ड, और स्पर्श के कॉपी बुक्स ये सारी चीज़ें भी रखी हुई हैं, तो उसको भी मैं अभी ठीक करूँगी। साथ ही साथ ये मेरी साड़ी थी, तो इस साड़ी को भी मैं अभी कर लेती हूँ फोल्ड, क्योंकि मैंने इसको पहनी थी, उसके बाद मैं इसको वॉश भी नहीं करी, तो अभी मैं वॉश करके और ये सूख भी चुका है तो मैं फ़ोल्ड करके रख दूँगी ना, तो साड़ियाँ सही रहती है। और ऐसे हम छोड़ दें और बिखरा हुआ रहे ना, तो फिर उसको साड़ी की शाइनिंग वगैरह भी ऐसी लगती है, साड़ी तो पुरानी हो गई है। तो इसीलिए मैं ये वाला काम ना अभी कर लेती हूँ। साथ में इसका ब्लाउज़ भी मैं लगा लूँगी, पेटीकोट भी लगा लूँगी।
तो अभी मम्मी ना बाहर गई थी कपड़े लेके आने के लिए तो अभी वो अभी कपड़े लेके आ गए और यहाँ पे बेड पे रख दी हूँ। तो ये सारी चीज़ें भी अभी मैं करूँगी फोल्ड और इस पर्स मेरे पास अभी आ गया था और कपड़े तो ऐसे सूख जाते हैं ना आजकल की पूछो नहीं, क्योंकि उतनी ठंडी है नहीं, गर्मी भी धूप रहती है, मशीन में वॉश करो फिर कपड़े फटाक से सूख जाते हैं। और उसके बाद मैं यहाँ पे ना बहुत सारी चीज़ें जो थी वो अरेंज कर रही थी क्योंकि स्पर्श ने बिखेर दिया था। ये कबर्ड में मेरा ही थोड़ा सा सामान रहता है, बाकी ऊपर वगैरह ऊपर भाई भाभी का है, नीचे है, ऐसे प्रेशर कुकर वगैरह ही रखा हुआ है। तो बीच वाला जो है ना वो भाभी ने खाली कर दिया था कि आप कपड़े रखना, उसी में मैं रखती हूँ। उसके बाद मैं मेडिसिन वगैरह निकाल रही थी एंड यहाँ देखिए ये वाला इसका जो साड़ी का ब्लाउज़ था तो इसका ब्लाउज़ बहुत ही सुंदर फिटिंग आई है जब मैं इसको स्टिच करवाई थी तो। और ये बोट नेक में है और सिल्क की साड़ी है तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लुक आता है इस साड़ी का।
उसके बाद यहाँ पे मेरे कुछ मेकअप प्रोडक्ट्स हैं, जिसको मुझे ठीक करना था। सारी चीज़ें जो है ना इधर उधर हो गई थी, क्योंकि जब मैं साड़ी पहनी तो साड़ी के साथ मैंने मेकअप किया था, साथ ही इयररिंग्स वगैरह भी निकाली थी, तो वो सब कुछ इधर उधर हो गए हैं। तो ये वाला मैं एक बैग लेके आई हूँ जिसमें मैं अपने मतलब मेकअप के सामान रखी हूँ। बाकी एक छोटा सा बैग और है जिसमें मैं डेली जैसे क्रीम या फिर इयररिंग्स वगैरह वो मैं रखती हूँ। और इसमें मेरे मेकअप से आई शेडो से लेके हर चीज़, हर एक चीज़ इसी वाले बैग में मैं लेके आई हूँ। छोटा सा दो बैग आपको दिख रहा है ना, तो उधर ब्लैक और वाइट वाला जो बैग है इसमें मैं डेली यूज़ वाले अपनी चीज़ें रखती हूँ, जैसे कंघी की अगर मुझे क्रीम लगाना है या फिर डेली जो पाउडर होता है वो लगाना है, वो सारी चीज़ें। और इसमें मेरा हमेशा का नहीं, जैसे मैं मुझे साड़ी या फिर वीडियो शूट करना हो तो मुझे कभी ज़रूरत पड़ जाए। एंड गाइस उसके बाद मैं आ चुकी हूँ अभी किचन में, और किचन में मेरा काम जो है ना वो शुरू हो चुका है और मैं भी बनाने जा रही हूँ रोटी। और तवा मैंने रख दिया है, आटा भी मैंने लगा लिया था। उसके बाद कुछ बर्तन थे जिसको मैं स्टैंड पे अभी सेट कर दे रही हूँ। और ये जो चौकी है ना रोटी बनाने वाला, ये जो पत्थर वाला होता है ना वो है, बहुत हैवी है, तो इसको ज़्यादा ना इधर उधर मैं नहीं करती हूँ, ऐसा लगता है कभी गिर गया ना तो फिर पैर तो ख़त्म ही हो जाएगा।
एंड मुझसे ना अभी स्पर्श रोटी मांग रहा था, इसीलिए मैं हंस रही थी। मैं बोली कि सारा बना लेती हूँ, फिर हम लोग सब लोग एक साथ ही खाएँगे, लेकिन उसको नहीं, उसको रोटी सब्ज़ी पड़ी हुई थी। और सब्ज़ी जिस दिन कुछ स्पेशल बन जाए ना, उसको बहुत जल्दी भूख लग जाती है, जैसे बेसन की सब्ज़ी, सोयाबीन की सब्ज़ी या फिर कुछ नॉन वेजिटेरियन बन जाए तो उसको बहुत जल्दी भूख लग जाती है और उसको रोना ही रोना है खाने से पहले। ऐसे नॉर्मल सब्ज़ी बनेगी ना तो वो बिल्कुल भी नहीं रोता है, उसके लिए कितना देर भी वो वेट कर लेगा, उसे वेट हो जाता है, बट उसकी पसंद की सब्ज़ी हो तो फिर वो वेट नहीं कर पाता है। तो मैं फटाफट से अभी रोटियाँ बना लेती हूँ और मुझे दूसरी साइड में अभी मिल्क भी रखना था, वो भी गर्म हुआ नहीं था। एंड गाइस उसके बाद ना मम्मी अभी किचन में आ चुकी हैं और मम्मी का ये वाला जो ड्रेस है ना जो पहनी है वो मैंने उनको दिलाया है। कैसा लग रहा है आप लोग बताएँ। नीचे का लोअर है एंड ऊपर का जो लॉन्ग टॉप है और इसी टाइप का मम्मी पहनते भी हैं, तो इसीलिए मैंने वो मंगाया था। बस मेरी रोटी भी बन चुकी है। उसके बाद जो परात वगैरह था उसको मैंने पानी डाल के रख दिया है वॉश करने के लिए, क्योंकि वो फूल जाएगा फिर अच्छे से वॉश हो जाएगा। उसके बाद तो बस मेरी रोटी तो बन ही चुकी थी, मम्मी किचन में आई थी तो थोड़ी थोड़ी हम दोनों बातें कर रहे थे। उसके बाद यहाँ किचन के जितने भी टॉवल थे ना उसको मैं वॉश करने के लिए यहाँ पे डाल रही हूँ। तो ये चार से पाँच इसमें टॉवल थे और उसको मैं ना गर्म पानी में खौला दी थी थोड़ा सा सर्फ डाल के। उसके बाद नॉर्मल पानी से मैं उसको वॉश करके और डाल दूँगी। क्योंकि किचन के टॉवल्स को ना ऐसे साफ़ करो तो ज़्यादा सही रहता है। और मम्मी अभी स्पर्श को दे रही थी खाना, तो तीन से चार टॉवल था सारा, मतलब ऐसा लग रहा था कि गंदा हो गया है, तो मैं एक ही बार एक ही साथ में सारा धो दे रही हूँ। उसके बाद मुझे किचन को साफ़ भी करना है, तो गैस वगैरह भी गंदा हो गया था, रोटी बनाई थी तो काउंटर टॉप की भी आप हालत देख सकते हैं। तो थोड़ा सा मुझे स्क्रबर लगाना पड़ा बिकॉज़ दाल बना था तो उसके छींटे भी आ गए थे। तो ये गैस का स्टैंड जो है इसको भी मैं इसमें भी जब ऐसे साफ़ करती हूँ ना तो गैस का स्टैंड भी अलग से स्क्रबर लगा के साफ़ करना पड़ता है। अगर मैं सिर्फ कपड़े से पोंछती हूँ, ज़्यादा गंदा नहीं रहता है, तो मैं डायरेक्ट इसका स्टैंड भी कपड़े से पोंछ देती हूँ, अलग से मैं उसको स्क्रबिंग नहीं करती हूँ। तो बस विम बार थोड़ा सा लगा के काउंटर टॉप और गैस को मैंने अच्छे से स्क्रबिंग कर ली है। और उसके बाद गीला कपड़ा भिगा के मैं सबसे पहले टाइलों को पोंछ ले रही हूँ। वैसे तो बहुत सारे लोग धोते ही हैं, लेकिन मैं धोती नहीं हूँ, बहुत कम धोती हूँ, क्योंकि किचन में फिर धोने धोने से ना पूरा किचन जो है और भी ज़्यादा मेरे को मैशी लगने लगता है, गंदा लगने लगता है। तो इसलिए मैं स्क्रबर की हेल्प से उसको करके और पोंछ ही देती हूँ, तो वो मुझे सही लगता है। उसके बाद काउंटर टॉप भी मैं अभी कर लूँगी साफ़। और इसी तरीके से मैं अपने काम को निपटाती हूँ जल्दी जल्दी और अच्छा भी लगता है मुझे घर के काम करना, जो भी चीज़ें करती हूँ मैं मैनेज करती हूँ। उसके बाद थोड़े बहुत बर्तन हैं तो बर्तन को मैं धो लूँगी, चाय का बर्तन, साथ ही साथ अभी कैशरोल या फिर अभी जो बना था रोटी परात वगैरह है वो सारी चीज़ें हैं और बर्तन भी दो चार थालियाँ वगैरह हैं, बाउल हैं, तो ये सारे के सारे बर्तन मैं अभी धो ले रही हूँ। जो भी बर्तन है धोते धोते मैं ना डायरेक्ट स्टैंड पे ही रख देती हूँ, उसमें से जो पानी गिरता है वहीं पे ही नीचे गिरता है और डायरेक्ट सिंक में चला जाता है।
यही सबसे अच्छी बात होती है, अगर हम सिंक के पास ना कोई भी बर्तन का स्टैंड लगा लेते हैं तो सही रहता है हमारे लिए। तो बस यहाँ पे मैं सारे बर्तन को भी मांज के और उसके बाद धोते जाऊँगी, क्योंकि स्पेस कम है ना तो जो बड़े बड़े बर्तन होते हैं तो तुरंत के तुरंत धोते जाना पड़ता है, उसको मांज के रखना नहीं पड़ता है। अगर दो सिंक होता है तो फिर चलो कोई बात नहीं, हम एक में मांजते हैं और एक में रखते हैं, लेकिन यहाँ पे एक ही सिंक है तो मुझे थोड़ा सा केयरफुली ये सारी चीज़ें करनी पड़ती है। तो बस यहाँ पे प्रेशर कुकर वगैरह भी वॉश करना था, वो भी मैं कर दे रही हूँ अभी वॉश। उसके बाद में अभी आ गई थी हॉल में और हॉल में अभी गई थी हैंड वॉश करने के लिए। वैसे तो किचन में भी हैंड वॉश है, बट यहाँ पे मुझे सही लगता है करना, तो मैं हैंड वॉश करके उसके बाद मैं रूम में जाऊँगी, रूम की चीज़ें थोड़ी सी ठीक करूँगी। तो गाइस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में।